नमस्कार मैं हूँ साक्षी शर्मा और आप देख रहे हैं अप्तेश टीवी श्वात करेंगे एक खबरे पटापट से सीगर के दाता रामगड में चुक में हुआ क्रिकेट महागूम का आयोजन मैंद्र कुमार वर्मा की पुन्यतिती पर मैंनेजर क्रिकेट कब दोजाते इसका कि आयोजन क्रिकेट प्रतियों की तामे कुल 16 टीमें लेंगी भाग पुटा में एलन कोचिंग स्थान की छात्र ने फासिल लगा कर कि आत्म हत्या पुलिस ने शब को मोर्चरी में रखवा कर परीजनों को सुबह पुलिस कर रहे हैं इमाम लेकी जाज यह एलन का इस्टूडेंट है दाने सर्मा यूपित रहने वाला है बुलन सहरता और कुनाडी में यह गिर्राज रेजिडेंसी ओफ्टल में एलन की कोचिंग कर रहा है आज सुबह नो सुड़े नो बजे करीब रेजिडेंसी ओए गिर्राज रेजिडेंसी से सुझेना मिली के एक बच्चा इस तरह से हैंगिंग केस हुआ है पोटा में सिमली अथा ना शेतरी में फोरलेंड पर टेक्टर की टक्कर से बाइक सवार की मौल पुलिस ने करवाया पोस्ट मर्टब जास में जुटी पुलिस यह मर्तक था हरेंदर सिंग उर्प चिंटू पुत्र यूसर सिंग राजपूत निवासी पाडलिया का रेणेवातल था तो यह रात्री को दो बजे करीब कोटा आ रहा था एक टेक्टर जिसके नंबर आर्जे अठाइस आर्सी 3663 यह अनता से कोटा की तरब जा रहा था इसने टकर मारी टेक्टर के नीचे आने से इसको इलाज एतु कोटा लेकर के आए पोटा डोक्टर ने इसको मर्दबोसित कर दिया परीजिनों को सूचित कर दिया था इसके परीजिना आचो के पोस्पाडम की कारवई चल रहे है गंगा नगर में A.N.M.L.H.P. संगोफ राजरस्तान के सद्श्यों ने विरोध परदर्शन किया पिछले 11 दिनों से कलेक्रेट पर चल रहा धर्मना परदर्शन संगठन सद्श्यों का कहना है कि ग्रेट पे बढ़ाना चाहिए जोधपुर के सरकेट हाउस में पूर मुख्यमंतरी राजे के पहुचने के बाद भाती जनता पार्टी के कई नेताओं ने बंद कमरे में की मुलाकात राजस्तान की पूर मुख्यमंतरी वसुन्दर राजे ने सरकेट हाउस में भाजपक कई नेताओं से की मुलाकात सिरोही में मावट की वारिश से जिले भर में किसानों को हुआ भारे नुक्सान किसानों ने फसल खराब को लेका जिले की जन परके निडियों ने मुआब जी को लेका मुख्या मंतरी से की मांग बूंदी में महिश नौमी पर महिश्वरी समाज ने 15 दिवसी महोट सव का आयोजन किया महिश्वरी समाज में प्रतिनिधियों ने महोट सव का पोस्टर का विमोचन किया 15 से 29 मही तक विविद कारेक्रम के दोरान आयोजित किये जाएंगे जालावार के गंधा अधाना छेत्र के बिलावली रेलवे फाटक पर काम करने वाले मजदूर पर फाइरिंग कर लूट की वारदात को अंजाम देने वाले दो बदमाश गिरफतार पुलिस ने बदमाशों के कबजे से लूट की राशी और देसी कटा भी किया बरामद बिकानेर में खाजुवला ग्राम पंचायत के पूरू सरपंच और वर्तुमान अकर पाली का छेयर में अशोक कुमार पर भष्टाचार को निलंबित करने के मामले में विजेपी ने किया विरोध पर दर्शन मुख्य मंतरी के नाम ग्यापन सोब कर निलंबित को निरस्त करने हैं और यह जो सरकार में बैठे जनपरतिनी दी है यह बैक डोर से एंट्री चाहते हैं जब पब्लिक ने जब चुना है उसको पूरा मुका मिलना चाहिए था और जिस मुद्धे पे निलंबन किया गया है वह एक द्वेस्त अकॉन कारवाई है जिसके अंदर पहले भी एफ जो है निलंबन है वह बिल्कुल अवैद है अब पूरा जो गाम है उसके अंदर इसके अंदर पूरी नगरपाली का चेतर के अंदर बात पूरे का आक्रोस है और आज इसी आक्रोस को हम यहां व्यक्त करने आए हैं जैपर में प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक डोटासरा बोले सचिन पाइलेट की जन संगर्श यात्रा है व्यक्ति गत कॉंग्रेस की यात्रा नहीं क्या नफाग नुक्सान होगा इस पर मंधर कर कॉंग्रेस हाई कमांद लेगा निर्ने सरकार है कान अभी बंध है सुन नहीं रिये हम हमारी पूरी जोर शोर से उनको हमारी बात पहुंचाने की लगातार 11 दिनों से कोशिश कर रहे है कल हमारा 12 तारीक नर्सिंग डिवस है उस दिन जैपुर में महा पढ़ाओ है वहां हमारी पूरी कोशिश रहेगी पूरे राजस्थान की LSVNM एक साथ इकटा होगी एक मंच के निचे होगी वहीं पर नर्सिंग डिवस मनाया जाएगा और पूरी पूर जोर कोशिश रहेगी कि महाँ पर सरकार हमारी बात हवश्य सुने विकानेर में मंदल बचाव भियान के तहट विकानेर रद पर हाउसिंग बोड कार्मियों ने दिया धर्ना परदर्शन चतुर्ट करमचारी से लेकर उपा आवस्तन आयुक्त रहे अवकास पर राजस्तान सरकार के नहीं जमीन का उंटन खया रहा है इन चाड़ साल में मंदल के पास कोई नहीं जमीन आयी नहीं बिल्कि जो मंदल की संपधी थी वो खुर्द बुर्ध होती जानी है जोड़पुर में केंद्री जल सक्ति मंतरी गजेंद्र सिंग शेखावत मीडिया से हुई रूबरू मुख्य मंतरी के विधायकों के पैसे के लें दिन वाले बयान पदी प्रतिकिरिया मुख्य मंतरी पैसे लेने वाले विधायकों के खिलाव कारवाई करे या फिर जनता से मांगे माफी जालावार के भवानी मंदी था ना छेत्र के सम्रदी एंकले में आईपील क्रिकेट में इस पर ओनलाइन सट्टा लगवा रहे 24 आरोपी गिरफतार करोडों का हिसाब और 1,34,800 नगदी की बरामत पुलिस कर रही पूस्ताच जैपूर में सचिन पाइलट ने जन संगर स्यातरा की शुरुआत वहीं दूसरी और मुख्य बंतरी अशो गहलोत ने एक कारे करम में अपने सम्मोदन में बिना नाम लिए आइकन को दबारा ना खूले क्योंकि आपकी खबरों का घरोसिमन साथ ही है नवदेज टीवी